एक और जहां छोटी काशी कही चाने वाली मंडी में शिवरातरी मेले की धूम है वही कुलू के सरवरी पार्क में भी शिवरातरी मेला धूमधाम के साथ संपन हुआ इस मेले का आयोजन दो दिनों तक किया जाता है कुलू के सरवरी पार्क में आयोजन शिवरातरी मेला संपन हो गया समापन मौके पर पूर्व सांसत महेशवर सिंग ने बतौर मुख्य अतिती शिर्कत की इस मौके पर संगम महा कमेटी के अध्यक्ष दानवेंद्र सिंग ने बताया कि ये मेला कुलू का सबसे पुराना मेला है इस मेले में लगभग दो दर्जन से अधिक दुकाने लगती थी लेकिन धीरे धीरे ये मेला लुप्त होने की कागार पर था इसे बचाने के लिए भूतनात मंदिर कमेटी आगे आई है अब हर वर्ष इस मेले का आयोजन किया जाता है उन्होंने कहा कि इस बार अखाडे से देवता दुरुव रिशी ने और फागू देवते ने पहली बार मेले में शिरकत की है उन्होंने कहा कि मुख्य अतिथी ने संगम महादेव कमेटी को 5000 रुपे की सहयोग राशी भी प्रदान की पूर्व संसत महेश्वर सिंग ने बताया कि ये मेला सबसे पुराना मेला है लेकिन आर्थिक संकट के फलव सरूप धीरे धीरे ये मेला मात्र एक रसम रहे गई उन्होंने कहा कि जब से भूतनाथ कमेटी बनी है तब से देवी देवताओं का काम कमेटी ने संभाला है तब से लेकर मेले में काफी विस्तार हुआ है कि ये मेला बहुत प्राचीन था लेकिन आर्थिक संकट के फल सरूप धीरे धीरे ये मेला मात्र एक रसम रह गई थी मैं बदाई देना चाहूँगा कि जो भूतनाथ कमेटी बनी है और जब से देपता का काम इनोंने संभाला है तब से लेकर इस मेले में बहुत विस्तार हुआ और आज इस तर तक पहुँचा है कि एक देपता के स्थान पर आज छे छे देपता यहाँ पर इनोंने जो है निमंतरन दिया है और भोजन इत्यादी सब चीज की ब्यवस्ता की है में इनको और इसमें विशेश योगदान शिरी प्रेम कॉंडल का रहा हुआ है सुर्गियर और नंदलाल जी कॉंडल उस वक्त इसका सुधारा रम्ब हुआ था और आज उनके इस पुत्र और सारी ये कमेटी इस मेले को इस तर तक पंचा सकी है और मुझे विश्वास है कि जो आगे आने वाले समय में ये अपनी बच्चत करेंगे देवता की आय से और सरकार से गरांट दिलाना हमारा काम होगा ताके यहां पर बिजली से संचाली तो शब्दा गरीब बन सके सुठी चैनल के लिए कुलू से दिलीब ठाकुर की रिपोर्ट